लोग बीजेपी पार्टी से त्रस्त हो चुके हैं। सड़कें इतनी खराब है, सड़कों में ये नहीं पता चलता अगर भाई सड़क में गड्ढा है या गड्ढे में सड़क है। कोई अपनी लुगाई को मोटरसाइकिल पे बिठा के ले जाता है तो पीछे ही देखता रहता है, रह गई कि ढह गई। फास्ट बॉलर INDIA टीम में देखा होगा, बुमराह नाम है, वो सबसे तेज गेंद फेंकता है और मोदी उससे भी तेज फेंकता है। सनी देओल तारीख पे तारीख, तारीख पे तारीख, और बीजेपी वाले झूठ पे झूठ, झूठ पे झूठ, झूठ पे झूठ।
साढ़े नौ साल खट्टर सरकार अपना काम कर गई, खट्टर पंद्रह साल मतलब हमारे Haryana को पीछे ले गए वो।
आज माहौल ये है, हमारी माताएं बहनें जो एक आभूषण होता है गहना, वो पहन के बाहर नहीं निकल सकती। रोज बलात्कार, डकैती, लूट खसोट का माहौल है।
सैनी कति पैनी है, वो कति जीरो है, कट्टर कति खटारा।
कुछ भी नहीं करया, कोई नौकरी दी ना, को गरीब का करया ना, किसी का भी भला नहीं करया।
बीजेपी बीजेपी कुछ नहीं, जीरो। उससे भी कुछ और प्लस होता हो तो वो माइनस होता हो तो वो कर दो। नाराजगी उन्हें बाण गोड़ दी मारा, डीए तो महंगाई भत्ता ना दिया, डेढ़ साल का खा गया बताओ।
अठारह साल से हम नगर निगम में लग रहा है, मैं पक्का भी नहीं करा बीजेपी ने। Congress आनी चाहिए आपके।
नमस्कार, बहुत स्वागत है आप सभी का। इस वक्त मैं Haryana के रोहतक में हूं और लगातार हम Haryana के अलग अलग क्षेत्रों में जा रहे हैं, तमाम विधानसभाओं में जा रहे हैं, लोगों से बातचीत कर रहे हैं और Haryana में माहौल क्या है ये समझने की हम लगातार कोशिश कर रहे हैं। बीते दस सालों से Haryana में बीजेपी की सरकार है और Haryana की जनता किस कदर बीजेपी से परेशान है ये दिखाने और समझाने की कोशिश हम लगातार कर रहे हैं। तमाम लोग आज हमारे साथ इकट्ठा हुए हैं। रोहतक में थोड़ा पीछे आए हैं, लोगों से बातचीत करें। एक बाजार है, बहुत सारे लोग इकट्ठा हुए, अब इनसे बातचीत करते हैं, समझने की कोशिश करते हैं कि पूरा Haryana में माहौल क्या है और रोहतक में कैसा माहौल है, जानने की कोशिश करेंगे। क्या नाम हुआ आपका?
कुलदीप मलिक।
कैसा माहौल है अब की बार Haryana में?
सर बात ऐसी है, लोग बीजेपी पार्टी से त्रस्त हो चुके हैं, हाँ। क्योंकि बीजेपी पार्टी एक निकम्मी और नकारा पार्टी है। हाँ। भ्रष्टाचार हाँ। अपराध में नंबर वन, भ्रष्टाचार में नंबर वन, और कोई आदमी सुरक्षित नहीं है। हमारी माताएं बहनें रात को छः सात बजे के बाद निकलना इतना मुश्किल हो रहा है। कोई चैन तोड़ के ले जा रहा है तो कोई गोली मार रहा है, कोई किडनैपिंग कर रहा है। ऐसी भ्रष्टाचार की हालत ऐसों ने कर दी बीजेपी पार्टी ने। आज बीजेपी पार्टी बिल्कुल त्रस्त होगी। एक Congress की भारी लहर चल रही है। चौधरी भूपेंद्र सिंह हुड्डा जो रोहतक से ही आते हैं, उनकी लहर है। और यहाँ जो आप विधानसभा है रोहतक की, भारत भूषण बत्रा जी ने यहाँ पहले भी काम कराए हैं और अब भी काम कराएंगे। सड़कें इतनी खराब है, आप पीछे से आए होगे कनेली रोड, सड़कों में ये नहीं पता चलता अगर भाई सड़क में गड्ढा है या गड्ढे में सड़क है। कोई अपनी लुगाई को मोटरसाइकिल पे बिठा के ले जाता है तो पीछे ही देखता रहता है, रह गई कि ढह गई।
तो हाँ ये हाल है।
ये हाल है।
तो साढ़े तीन सौ करोड़ जो हमारे अमृत योजना के थे, रोहतक में एक बारिश हो जाती है, एक बारिश होने के बाद घुटनों तक पानी आता है, व्हीकल सबके खराब हो जाते हैं, बच्चे स्कूल में नहीं जा पाते, महिलाएं हैं, व्यक्ति है। ये पिछले एक महीने की बात है, हमारे दुली चंद जी अंकल जी थे, वो कनेली रोड से जा रहे थे, उनका पैर घिसड़ गया, उसकी कुल्ली टूट गई, उसको मैं खुद अपनी अपनी गाड़ी में बिठा के ले गया हूँ मेडिकल में, उनको मैंने वो करवाया ट्रीटमेंट। और ऐसे ही बहुत ही काम खराब हो रखा है।
नहीं ये बताओ आप, बीजेपी कह रही दस साल जो रहे ना एकदम अमृतकाल वाले रहे Haryana के लिए, पहले भ्रष्टाचार था, पहले गुंडई थी, महिलाओं के ऊपर अत्याचार हो रहे थे, जब से बीजेपी आई, ये खट्टर साहब आए, Haryana का कल्याण हो गया, ऐसा बीजेपी वाले कहते हैं।
बीजेपी वाले तो सर झूठ हैं बोल रहे हैं, मच्छर को कपड़े पहनाना, हाथी को गोद में जिलाना और बीजेपी वालों से सच बुलवाना तो असंभव बात है मेरे भाई। जात पात की राजनीति करते हैं ये, ना मंदिर की बात हो ना मस्जिद की बात हो, प्रजा बेरोजगार है, निवालों की बात हो, रोटी की बात हो, औरत के सम्मान की बात हो, किसान की पगड़ी की बात हो, ना राम मिला ना रोजगार मिला, हर गली में मोबाइल चलाता एक बेरोजगार मिला।
ये कह रहे हैं सब तो ठीक है।
मेरे भाई ये रोहतक जो विधानसभा है, जो चौधरी भूपेंद्र सिंह हुड्डा ने दस साल का जो कार्यकाल था, राम राज्य था, सारे बदमाशों को चौधरी भूपेंद्र सिंह हुड्डा ने ये कह रखा था, क्या तो तुम रोहतक छोड़ जाओ या अपना शरीफ बन जाओ, नहीं तो तुम्हारे को एक एक को देख लूंगा। और इतने एनकाउंटर चौधरी भूपेंद्र सिंह हुड्डा के राज में थे, हमारी माताएं बहनें सर उठा के चल पाती थी।
लेकिन
और आज कल ही की बात है, यहाँ लेबर चौक पे एक दिन दिन दहाड़े शाम का टाइम था छः सात बजे का, तीन लाख रुपए बदमाश पिस्टल की नोक पे लगा के और पे पैसे लेके गए हैं। तो ये देखो भ्रष्टाचार मच रहा है।
नहीं बताओ बीजेपी का क्या सिस्टम? बीजेपी एक तरफ तो कह रही है कि अब की बार तीसरी बार सरकार बना रहे हैं, हैट्रिक मार रहे हैं, लिस्ट आते ही बीजेपी वाले छोड़ छोड़ के भग रहे हैं, तमाम नेताओं ने बीजेपी छोड़ दी, कोई रो रहा है, कोई गा रहा है, ये मामला क्या चल रहा है अब की बार Haryana में?
बात ऐसी है भाई साहब, Haryana में बीजेपी वाले के जो छोड़ छोड़ के भाग रहे ना, उनको पता चल लिया अब तुम्हारी नहीं चलने वाली। बीजेपी की तो एक तरफा है। Congress Party आज लोगों की, मैं अपनी नहीं बता रहा राय, लोगों की राय ये है कि साठ से सत्तर सीट आज इलेक्शन करवा लो तो सत्तर सीट के करीब चौधरी भूपेंद्र सिंह हुड्डा जी के नेतृत्व में, उदय भान जी के नेतृत्व में आ रही, और दीपेंद्र भाई हुड्डा ने हमारे ने जो Haryana मांगे हिसाब यात्रा चलाई हुई है, आज हजारों की संख्या में उनको प्यार मिल रहा है। साढ़े नौ साल जो हमारे दीपेंद्र भाई ने दिन रात करके डोर टू डोर में देखो जैसे सारी जगह जो काम किया है, तो उनका प्यार मिल रहा है।
वो तो मैं देख लेकिन बीजेपी वाले कह रहे हैं कि सब मजबूत है, सब बढ़िया चल रहा है, कह रहे सौभाग्य मनाओ कि Congress चली गई, दस साल बीजेपी आई बदल गया। वो कह रहे किसान इनसे खुश, पहलवान इनसे खुश, युवा इनसे खुश, सब तो खुश हैं, तुम काहे परेशान हो?
अब देखो जी, पहलवान बेटियां, मेरा मोखरा गांव आता है, मेरी रेजिडेंस रोहतक में है। सबसे पहली जो ओलंपिक में मेडलिस्ट है, जो पहलवानी में जो हमारी साक्षी मलिक है, तीसरा मेडल उसका आया है। जो पहलवानी के साथ भारत भूषण, ब्रजभूषण ने जो वहाँ किया, पहलवान बेटियों को घसीटा जा रहा है। साढ़े सात सौ किसानों ने हमारी शहादत दी। ये कोई सा नेता किसी किसान के घर नहीं गया सहानुभूति देने के लिए। Congress Party के लीडर गए, राहुल गांधी गए, भूपेंद्र हुड्डा गए, और आज ये कह रहे हैं किसान हमसे खुश हैं। किसानों की इन पिटाई करवाई, किसानों ने शहादत दी, पहलवानों को इन्हें पीटा। अरे भाई, और तो और सरपंचों को इन्होंने लाठियों से पीटा, कर्मचारियों को उनसे इन्हें पीटा। कर्मचारी इनसे नाराज हैं, सारे वर्ग इनसे नाराज हैं।
डबल इंजन में मजा नहीं आ रहा।
डबल इंजन की कहाँ की सरकार है, जीरो सरकार है ये। अब मोदी तो सिर्फ झूठ बोलते हैं, झूठ पे झूठ, झूठ पे झूठ। आपने फास्ट बॉलर INDIA टीम में देखा होगा, हैं, बुमराह नाम है, वो सबसे तेज गेंद फेंकता है और मोदी उससे भी तेज फेंकता है, है कि नहीं?
हाँ, ये हाल है मोदी जी का, वो झूठ फेंकते हैं।
हैं? हाँ, वो झूठ फेंकते हैं। सनी देओल तारीख पे तारीख, तारीख पे तारीख, और बीजेपी वाले झूठ पे झूठ, झूठ पे झूठ, झूठ पे झूठ।
हाँ, इतना एकदम माहौल खराब हो रखा है मतलब।
और क्या, अंधों के बाजार में आईने के खरीदार है, शहर के सब चोर कह रहे हैं हम भी चौकीदार हैं, हम भी चौकीदार हैं।
मतलब चौकीदार की चौकीदारी पकड़ ली।
चौकीदार चोर है, हर आदमी के मुंह से निकल रहा है, चौकीदार चोर है। आज चाइना, आज चाइना समुद्र के नीचे रेल लाइन बिछा रहा है और अमेरिका मंगल ग्रह पे जीवन तलाश रहा है।
तो मोदी जी समुद्र के नीचे जाके पूजा नहीं कर रहे,
मोदी जी का तो सब फंड है, ये झूठ बोलते रहते हैं, इन्हों कुछ नहीं आता। ये ये तो सबसे बड़ा झूठा और धोखेबाज कोई है तो हमारे भारत का प्रधानमंत्री है।
मतलब डबल इंजन नहीं चाहिए।
डबल इंजन नहीं चाहिए, सिर्फ Congress सरकार चाहिए, हुड्डा सरकार यहाँ एक तरफा रही है। हर जन जन की यही पुकार, अब की बार हुड्डा सरकार।
ठीक है, आप बताओ क्या नाम हो आपका?
ललित कुमार मेरा नाम है, रोहतक से ही आता हूँ। ये सिर्फ एक पोर्टल की सरकार है, बीजेपी पोर्टल की सरकार है।
बीजेपी।
इसने हर जन को पोर्टल में उलझा के रख दिया है। एक गरीब आदमी अपनी दिहाड़ी करे या लाइनों में लग के पोर्टल में फैमिली आईडी, प्रॉपर्टी आईडी में उलझे। ये एक सरकार निकम्मी सरकार है, इससे बचना है। जो हम हमारे को एक आस है तो एक Congress पे ही है। बिल्कुल हाँ बिल्कुल आस है।
Congress से आस है, लेकिन वो कह रहे हैं आस मत करो, तीसरी बार बीजेपी आ रही है।
वो तो अब देख लेंगे, वो कहते हैं नाई तेरे बाल में, में बाल कितने हैं, वो तो अब सिर पे आ जाएंगे, पता ही चल जाएगा कितने हैं कितने नहीं हैं।
कितने पानी में पता।
कम से कम पैंसठ और सत्तर सीटें आएंगी। ये कितने भी ढकोसले कर लें, कितने बरगला लें, इनकी नहीं चलनी अब की बार।
अच्छा, मैं कई लोगों से बात कर रहा हूँ, कह रहे पिछली बार बोले थे पचहत्तर पार का नारा दिया, लोकसभा में चार सौ पार का नारा दिया, अब की बार में नारा नहीं निकल रहा बीजेपी।
ऐसे तो झूठ तो बोलते नहीं हम। तो ये है कि वोट जिस दिन वोट डलेंगी और आठ तारीख को हर, हर एक को पता चल जाएगा।
परेशान क्यों हो, महंगाई महंगाई चल रही है क्या?
नहीं नहीं, महंगाई तो क्या है, महंगाई तो आदमी कर लेगा, लेकिन इन, इनकी झूठों से मतलब हर जन ये चाहता है कि मेरे को सुरक्षित मुहैया मिले हर एक चीज़ के लिए। हम कमा के खा सकता है आदमी, लेकिन गुंडागर्दी से मतलब चमचों से भरी पड़ी है ये सरकार।
मोदी से खुश नहीं हो?
मोदी से क्या खुश होंगे जब एक नेता ये नहीं, उसको ये नहीं पता क्या हो रहा Haryana में। एक खट्टर सरकार आई थी, नौ साल, साढ़े नौ साल खट्टर सरकार अपना काम कर गई। खट्टर बाद में दो महीने सैनी साहब को दे दिया, जो भी है। पंद्रह साल मतलब हमारे Haryana को पीछे ले गए वो।
ऐसा है?
बिल्कुल है।
वो तो कह रहे हैं कि दिन दुगनी रात चौगुनी तरक्की Haryana की की बीजेपी।
वो कहते रहे, उससे क्या फर्क पड़ेगा? जो जनता को झेलना पड़ता है जनता को ही पता होता है।
अच्छा ये बताओ, अब की बार Haryana में लड़ाई क्या, बीजेपी बनाम Congress या बाकी पार्टियां, ये जेजेपी और बाकी जो पार्टियां हैं उनका कुछ मतलब है?
Congress का तो किसी के साथ लड़ाई ही नहीं है, Congress तो एक तरफा है,
एक तरफा मामला चल रहा है, डबल इंजन ये सब प्रभाव पड़ रहा है,
बिल्कुल एक तरफा है। हमारा किसी के इंजन की सरकार वो बनाती रही डबल, हमारी तो एक ही है सरकार, हुड्डा सरकार, बस।
मतलब Congress चाहिए कुछ भी हो जाए।
हाँ बिल्कुल बिल्कुल।
क्या नाम हुआ आपका?
संजय।
बढ़िया चल रहा है सब?
बहुत बढ़िया।
तो क्या लग रहा है आपकी बार?
माहौल बदल गया, बदल गया माहौल।
बदल गया?
हाँ जी।
किसकी तरफ?
Congress की तरफ।
Congress की तरफ?
हाँ जी।
क्यों, Congress में ऐसा क्या है जो बीजेपी में नहीं?
इनने कुछ किया ही नहीं बीजेपी ने।
कह रहे जो किया हम ही ने किया,
कुछ भी नहीं किया इनने तो, बकवास से सिवाय इनने कुछ नहीं किया है।
खट्टर
हाँ, ये लोग आईडी के चक्कर में घेर दिया इनने।
आईडी से सब परेशान है,
किसी <clears throat> किसी ने अपनी लड़की ब्याहनी है, पचास गज का प्लाट बेचना चाहता है, वो प्लाट नहीं बेच सकता।
पढ़ा नहीं सकता बच्चों को।
हाँ, ये आईडी उईडी का चक्कर है।
ये हाल है। आप आओ थोड़ा इधर, कैसा माहौल देख रहे हैं? क्या नाम हुआ आपका?
मेरा नाम नरेश कुमार।
क्या माहौल है आपकी बार?
इसकी बार जन जन की यही पुकार है, हमें चाहिए सिर्फ Congress सरकार, हुड्डा सरकार।
Congress सरकार चाहिए।
हाँ जी।
क्या परेशानी बीजेपी से?
बीजेपी से परेशान हर वर्ग दुखी है, चाहे को मजदूर है, किसान है, विद्यार्थी है, सरकारी कर्मचारी है, ऑफिस की मांग है, सुरक्षा, महिलाओं पर सुरक्षा की बात है, तो हर जगह जनता इनसे बीजेपी वालों से परेशान है। हर महिलाओं की, युवाओं की, किसान की, मजदूर की एक ही आवाज़, अब की बार हुड्डा सरकार, Congress सरकार।
नहीं, ये कह रहे हैं कि पेंशन हम हम देने की बात कर रहे हैं, एमएसपी देने की बात बीजेपी कर रही है। कह रहे हैं कि जो बीजेपी ने दस साल में किया कोई नहीं कर पाया।
बीजेपी ने 10 साल में प्रदेश को, Haryana प्रदेश को 15 साल पीछे देखने का काम किया है। पेंशन के नाम पर बुजुर्गों माताओं का खंडन किया, दो सौ दो सौ रुपये देते बढ़ाते हैं। हुड्डा सर साहब ने जैसे जो घोषणा करते थे, भाई बिजली बिल माफी, किसान की माफी, कर्ज माफी, पेंशन तुरंत लागू करते थे पहली कलम से। इस बार जनता यही चाह रही है, हमें वही चाहिए हुड्डा सरकार।
लेकिन मैं लोगों से बात कर रहा हूँ, कह रहे Congress सरकार आएगी तो गुंडा राज बढ़ जाएगा, ऐसे कुछ लोग कहते हैं जो बीजेपी समर्थक हैं वो।
सर वो जुमलेबाजी हैं, कुछ एक चुने लोग हैं।
तो चंद भक्त
हुड्डा सरकार जब जैसे आई थी, Haryana प्रदेश में बदमाशों का ठहराव था। हुड्डा साहब ने की बात कही थी, या तो Haryana छोड़ जाओ या बदमाशी छोड़कर अमन चैन से रहो। हुड्डा साहब ने एनकाउंटर करवाए बदमाशों के। महिला हमारी बेटी सुरक्षा से कहीं भी जा सकती थी रात को। आज माहौल ये है, हमारी माताएं बहनें जो एक आभूषण होता है गहना, वो पहन के बाहर नहीं निकल सकती। हर बलात्कार, डकैती, लूट खसोट का माहौल है।
खराब बड़ा गड़बड़ चल रहा है थोड़ा। क्या नाम हुआ आपका? आइए थोड़ा इधर आइए। क्या नाम हुआ आपका?
हरिचंद निमड़िया।
हाँ, कैसा है आपकी बार, क्या चल रहा है?
अब के बार Congress की सरकार है।
क्यों, आपकी उम्र क्या हुई है बताइए?
मेरी उम्र बहत्तर साल।
बहत्तर साल हो गई।
हाँ।
बहत्तर साल में आपने बीजेपी का राज भी देखा होगा, Congress का तो देखा ही देखा, इतने लंबे समय तक Congress रही, देश में भी देखा, Haryana में भी देखा, कौन बढ़िया है?
Congress सरकार।
बीजेपी क्यों बढ़िया नहीं है?
वो इसलिए बढ़िया नहीं, साढ़े सात सौ जो है ना किसान वो मारे गए, उनका ना तो मुआवजा मिला ना और कुछ मिला है।
हाँ। हाँ। हाँ।
ये लोगों को मारने के लिए भी बसा है बीजेपी सरकार। ना एमएसपी लागू हुआ, अब अब जो लागू होने की बात करें वो भी टेम्परेरी है।
हाँ। चुनाव के लिए बोल।
बेरोजगारी की व्यवस्था, बेरोजगार है Haryana प्रदेश का ज़्यादातर पढ़ा लिखा समाज बेरोजगार है।
हाँ।
बेरोजगारी वजह से युवा परेशान है।
मतलब Haryana पहले एक नंबर पर होता था जिस भी फील्ड की बात करो, अब एकदम नीचे आ गया है। जिम्मेदार कौन है इसका?
जिम्मेदार बीजेपी सरकार है, मोदी सरकार है।
मोदी से क्या दिक्कत है?
मोदी से महंगाई है, बेरोजगारी है, किसान परेशान है, दलित वर्ग भी परेशान है। बजट के अंदर दलित वर्ग को कोई प्रावधान नहीं दिया, नो मिन कुछ नहीं मिला।
कुछ नहीं मिला है। क्या कह रहे हैं?
सारी सताई कर रहे हैं। सबसे बड़ा दाऊद बैठा है मनीष ग्रोवर, जो जिसको कल टिकट मिली है ना, इन डेयरी आंग में की मतलब आई थी दो हज़ार में, ये चार चार करोड़ रुपया आधा सारे खा गया, और एक भी नहीं, तीन सौ करोड़ आधा पानी का वो सारे खा गया।
काम नहीं कर रहा है।
यासी कंपनी है जयपुर की, प्रॉपर्टी आईडी का ठेका दिया था, वह ले गए मतलब एक सौ सत्तर करोड़।
हाँ
और इस इलेक्शन से पहला इलेक्शन आया था, उससे पहले पहले सारा रोहतक पड़वाया था, वो पड़वाया छोड़ दिया। उसके हाथ में खट्टर की चाबी दी, लेन देन वो कर रहा था।
कोई बात नहीं, अब तो सैनी साहब आ गए, अब तो ठीक हो गया।
सैनी कति पैनी है, वो कति जीरो है, हाँ कति जीरो।
जीरो है। और खट्टर
खट्टर कति खटारा, वहाँ खटारा कति कुछ नहीं।
खटारा और मोदी
और मोदी कति एक लाख घर पासे कुछ भी गोना नंग है, झूठा देश का
तो कह रहे हैं कि परिवार छोड़ दिया आप लोगों के लिए।
कड़े है किस है, ऐसा हो तो अपनी ना रख ले, उसे कोने अपनी छोड़े हंडे, अपनी छोड़ रहे हो, अपनी ना संभाले, वो देश ने कैसे संभालेगा?
हाँ ये हुई ना बात।
कह रहे देश की एक सौ कह रहे देश की 145 करोड़ जनता मोदी का परिवार है, जहां जहां बीजेपी की सरकार बनेगी वहां वहां खुशहाली आएगी।
अपनी वीर गाय कोने होया, डबल इंजन दा एक इंजन घूमा है, कदे न्यून कदे न्यून, कुछ नहीं है वल्ले, जीरो है आज का दिन, और कुछ नहीं है। बीच में डालेगा पूरे पाँच सालों भी नहीं काटेगा
और ये जो जेजेपी वगैरह है अब की बार इसका क्या है?
कुछ नहीं, जेपी जेजेपी कुछ नहीं, सारी जीरो। आधे चौटाला की फेर आ गई आई है, ज्यादा संपत्ति फेर जाएगा जेल में।
जब जबरत होगी जमानत, जमानत जब्त हो गई।
अच्छा, जेल में हो जाएंगे तो अब की बार सरकार आ जाएगी मतलब बीजेपी की।
हाँ दोबारा, हाँ हाँ कति चौसठ पैंसठ बीजेपी मार गोली, बीजेपी कितना होगी, बीजेपी आऊंगी सोलह सीट मुश्किल से, सोलह
हाँ, सोलह सीट, और ये कह रहे हैं कि सत्तर पार।
ना किसी सत्तर पार जमना पार सारे।
नहीं।
<laughs> ये बीच में मर ले गए, असल इलेक्शन ना लड़े हैं, बीच में छोड़ देंगे अपनी टिकटा नहीं, ये और नंदे अंडे हैं, अग दे ले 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 ले।
ये बताओ, बीजेपी वाले सब भाग रहे हैं इधर उधर टिकट बढ़ते हैं,
हाँ, सोना सोना भाई चप्पल है, टिकट से भी नहीं गई, फ्री में ले जाओ भाई, आजा तू लड़ ले, तू लड़ ले। बीजेपी का वो हाल हो रहा है।
तो मतलब बेड़ा गर्क है
बेड़ा घर कती जमा। और बोल जमुना पार
जमुना पार। कुछ लोग कह रहे हैं पिछली बार जमुना पार करा रहे थे, नहीं करा पाए।
आ रहे थे भाई, भाई बंदर बैठा थे बंदर, बाकी सारे अंदर
अच्छा,
बस। और बोल ना कती नहीं।
मतलब किसी की चलेगी नहीं यहाँ। अरे ये जो ये बीजेपी वाले कहते हैं महंगाई हमने काबू में की, रोजगार हमने दिया, वो कह रहे हैं डेढ़ लाख नौकरियां दे दी।
लूट लूट के खा गए सारे Haryana ने, अपना घर भर गए कती, कोई नहीं छोड़ा इनने।
कितनी उम्र है आपकी, क्या करते थे आप?
मेरी सिक्सटी सेवन ये बस और सौ प्लाट ही करूँ हम देखा दी प्लाट प्लूट की करूँ है दी और सौ प्रॉपर्टी।
प्रॉपर्टी का काम।
हाँ,
तो कब चलता था बढ़िया Congress के राज में भी, इसीलिए नाराज हो?
Congress के राज में कती तेरे राज में जीरी गई ब्याज में ना, बैठे खट्टर तेरे राज में जीरी गई ब्याज में, अरे हुड्डा तेरे राज में जीरी गई जहाज में। सन अठानवे सतानवे में क्या भाव हो गया दर, फिर क्या हुआ हुड्डा राज में आज के बिरान में टिकट रखी इनने। ये नहीं है भाई कति कुछ नहीं है, ये जमा जीरो है, कुछ नहीं है, जमा जीरो।
कुछ नहीं है क्या? हाँ बोलिए, क्या माहौल है अब की बार, क्या नाम हुआ आपका?
अब की बार Congress की मेजोरिटी की तरफ जा रही है, क्योंकि हाँ इनका कोई मुद्दा नहीं है।
Congress.
बेरोजगारी बढ़ गई, महंगाई बढ़ गई, अत्याचार गुंडागर्दी बढ़ गई, बच्चे बेरोजगार हो रहे हैं काफ़ी, कोई नौकरी किसी को नहीं मिली और नौकरी देते हैं तो बेचते हैं नौकरियों को।
खिलाड़ियों का सम्मान बहुत होता है ऐसा कहा जाता है।
नहीं होता ये मैं मैं खुद बीती हुई बता रहा हूँ आज तक। फिर मैंने स्पोर्ट्स छोड़ के कि मेरे इंजरी हो गई थी, फिर मैंने फिजिकल भी पढ़ा है, उसमें भी मैं फर्स्ट आया था है, आज तक नौकरी यहाँ नहीं मिली है।
किस चीज़ का फिजिकल दिया था?
मैंने पुलिस का दिया था, पाँच किलोमीटर एक्सीलेंट में करके आया था, दो हज़ार सोलह की बात है ये, हैं, आज तक, आज तक नहीं मिली है।
फिर भी नौकरी नहीं मिली।
हाँ,
तो ये केंद्र में दो करोड़ दे रहे थे, Haryana में तो नौकरियां बांट रहे थे, ये
नौकरियां कितनी हैं भाई साहब, इतनी हमारे तो बेरोजगार भाई बैठे हैं, हैं लठ ताने बैठे हैं इनती। ई भी के न बीजेपी वाला कोई भी आड़ा प्रोग्राम करेगा उससे का लठ गाड़ांगे हम तो। हमने हाँ, इतना खराब माहौल हो रहा है, आप उड़ेती देख लो दलदल में।
इतना खराब माहौल।
हाँ, दसने का।
हाँ बोलो, क्या कह रहे हो?
इन हंगामा मेरे कॉलोनी में नहीं बढ़ने देंगे बीजेपी वाले।
बीजेपी
हाँ, बीजेपी वालों को साढ़े शहर में आ गया को कैंडिडेट इनका बीजेपी वाला यहाँ नहीं आने देंगे, खुला बहिष्कार।
और लोगों से आप बताइए भैया, क्या माहौल देख रहे हैं आपकी बार?
अ, माहौल अब की बार तो Congress का ही है सर। Haryana में Congress सरकार आ रही है, साठ सत्तर प्लस सीटें।
बीजेपी वाले कह रहे हैं सब गलीमत में मत रहो, सपने मत देखो, बीजेपी फिर से आएगी।
नहीं नहीं नहीं, ये सब झूठ बोलते हैं, नहीं आए। जैसे इन्होंने विधानसभा, अ, पिछले विधानसभा इलेक्शन में कहा था, लोकसभा में कहा था, सब टोटली फेल रहा है इनका, तो कुछ नहीं आ रही। मुश्किल से दस बारह सीटें अब की बार इनकी आ रही विधानसभा में, हो गए।
आप बताइए भैया, क्या नाम हुआ आपका, क्या करते हैं आप,
नाम शिव भैया। एशियन पेंट जॉब करते साहब, एशियन पेंट में लगे हुए हैं।
कैसा माहौल है अब की बार चुनाव का, क्या देख रहे हैं आप,
सब ठीक है माहौल तो।
किसकी तरफ?
अपना दीपेंद्र भाई Congress की तरफ।
Congress की तरफ।
हाँ जी।
बीजेपी नहीं ठीक है,
सब क्या बता, बीजेपी कुछ नहीं करा और क्या हांडला रे।
और।
और और ये यहाँ पे मैं थोड़ा आपसे बात करता हूँ। आइए, ये एक दुकान है आपकी, किस चीज़ की दुकान है? मिठाई की। क्या नाम हुआ आपका?
दिनेश जी।
अब की बार हरियाणा में क्या कर रहे हैं आप लोग?
Congress.
Congress. बीजेपी का क्या होगा?
बीजेपी बीजेपी वाले देखेंगे जी।
क्यों बीजेपी नहीं आएगी? वो तो कह रहे हैं कि हम तीसरी बार सरकार बना रहे हैं।
तीसरी बार बनाओ चाचे ती, तीसरी बार क्या बन रही कितनी बार बन गई जब क्या करा है Congress उसमें बीजेपी ने?
अच्छा, काम नहीं किया कोई,
क्या कुछ भी काम नहीं हुआ है।
तो परिवर्तन चाह रहे हैं आप लोग?
हाँ जी।
परिवर्तन। चलिए, बहुत धन्यवाद। वहाँ मैं मैं आ रहा हूँ, एक ताऊ है यहाँ पे, इनसे बात करते हैं थोड़ा। अरे क्या नाम हुआ आपका?
अमरजीत है,
क्या करते हैं आप?
मैं ठली रहूँ हूँ।
हरियाणा में क्या हो रहा है आपकी बात?
जमा कति नाजायज
कौन जीतेगा?
दांगी और ये बीबी बत्रा।
अरे नहीं, ये बताओ हरियाणा में सरकार किसकी बन रही है?
Congress की ना खत्म, भगाओ।
और बीजेपी? बीजेपी भगाओ।
हाँ,
क्या दिक्कत है बीजेपी से?
सारी ये दिक्कत है, कुछ भी नहीं करया, कोई नौकरी दी ना, को गरीब का करया ना, किसी का भी भला नहीं करया, क्या कुछ नहीं आ ना, कुछ नहीं किया।
कुछ नहीं किया। वो तो कह रहे बहुत विकास कर दिया दस साल में,
हाँ, उनने कर दिया, सारा देश बसा दिया, सब क्या इन बेचेंगे और बोल सब क्या इन बेचेंगे।
है? सब बेच रहे हैं।
हाँ,
तो अब की बार कितनी सीट आएगी बीजेपी की
पांच
और Congress की?
Congress की सारी बाकी पचासी आऊंगी।
पचासी आएगी।
हाँ
इतना क्यों नाराज है बीजेपी से, ये बताइए।
भाई, कम नहीं कराया कि मैं भी दस साल इसी तीसी कर दी हर इंसान की,
तो वो तो कह रहे दस साल में इतना विकास कर दिया, कभी नहीं हुआ।
तो कहेंगे उन्हें तो आना है, क्यों कर रहे हैं।
मोदी,
मोदी भी कुछ नहीं, खट्टर भी कुछ नहीं।
खट्टर, खत्म है सब, परिवर्तन।
हाँ, परिवर्तन।
ठीक है, हाँ, आपसे तो बात ही नहीं हो पाई थी। क्या नाम हुआ आपका?
मेरा नाम बिट्टू।
क्या माहौल है आपकी बार?
माहौल Congress का है।
Congress. बीजेपी से क्या दिक्कत है?
फैमिली आईडी और प्लॉटों की आईडी बिल्कुल ही
मतलब मुझे लग रहा है ये फैमिली आईडी ये ले डूबेगी बीजेपी को।
रेडू पे डूब गई।
डूब गई। आइए थोड़ा, क्या नाम हुआ?
पूनम।
तो अब की बार हरियाणा में चुनाव है, क्या लग रहा है?
Congress आनी चाहिए, बीजेपी ने तो कोई काम नहीं करा।
हैं?
अठारह साल से हम नगर निगम में लग रहा है, मैं पक्का भी नहीं करा बीजेपी ने।
बीजेपी ने।
Congress आनी चाहिए आपके। Congress अच्छी है, Congress हमें डीसी रेट पे कर गई थी। ठीक है।
बीजेपी ठीक नहीं है।
नहीं, बीजेपी ठीक नहीं है।
चलिए, बहुत धन्यवाद। तो बहुत सारे लोग मिले, एकदम आम लोग थे। आ जाइए, आप भी आइए, आपसे ही बात कर लेते हैं। तो क्या लग रहा है आपकी बार?
अब के बार Congress सरकार है जी हमारी, क्योंकि आया माहौल बहुत खराब कर दिया ने।
क्यों?
यहाँ से वो लाइन से लेकर वहाँ डगर जाओ, कोई सड़क सब के बाद टूटी पड़ी है, ठीक है। अरे वो कहते बीजेपी वाला का दम है और वो ज़्यादा हम तो ये कैंडिडेट भी नहीं बैठने देंगे और बोल रहे ठीक है।
अरे रुको इनसे, एक मिनट रुको, कहाँ जा रहे हैं आप?
मैं दूध लेके आया हूँ।
तो अब की बार हरियाणा में क्या होगा?
हुड्डा सरकार होगा।
बीजेपी?
बीजेपी बीजेपी कुछ नहीं है, जीरो। उससे भी कुछ और प्लस होता हो तो वो माइनस होता हो तो वो कर दो।
इतनी नाराजगी क्या है बीजेपी?
ना ना ना, नाराजगी उन्हें बाण गोड़ दी मारा डीए तो महंगाई भत्ता ना दिया, डेढ़ साल का खा गया बताओ के बीजेपी बीजेपी
ठीक है, तो ये तो कह रहे हैं बीजेपी सही है,
बीजेपी ने बाण कर दी सब क्या कि धरण ढक जाए। उड्डा ने जीटी रोड काट देगा मैं कणेली में जाए दे नौकत का धरण ढक जाए।
परिवर्तन चाह रहे हो आप लोग।
कतरी छोरी दर्शना में टोटा।
चलिए बहुत धन्यवाद। तो देखिए रोहतक में आम जनता का माहौल कैसा है, एकदम एकदम आम लोग हैं, रास्ते चलते हुए लोग हैं, मिले इकट्ठा हुए, इनसे बातचीत की। और हरियाणा पर जिस तरह से राह चलते हुए लोग हैं, इनसे जब आप बातचीत करेंगे तो आपको हरियाणा का माहौल समझ आएगा और आप अंदाज़ा लगा लेंगे कि हरियाणा में अब की बार क्या होने वाला है। बीजेपी से हर वर्ग परेशान है, चाहे वो युवा हो, चाहे वो महिलाएं हो, चाहे वो बुजुर्ग हो, चाहे वो किसान हो, चाहे वो पहलवान हो, हर कोई बीजेपी के इस 10 साल के शासन में त्रस्त हो चुका है। और अब इनको उम्मीद है कि हाथ ही इनके हालात बदलेगा, इनको चाहिए परिवर्तन। अब बीजेपी से हरियाणा में कुछ होने वाला नहीं है। और बहुत तो लोग ऐसे भी कह रहे हैं कि अब की बार बीजेपी जो है यहाँ से जमुना पार होने वाली है और Congress की सरकार आने वाली। बहुत बहुत धन्यवाद।